आपके हर बिल को बनाने और उसका हर हिसाब रखने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार। जानेंगे इस कारोबारी सप्ताह जो मेजर नॉन agri कमोडिटीज़ यानी प्रेशियस मेटल्स, basemetals और एनर्जी कॉम्प्लेक्स में कमोडिटीज़ हैं, वहाँ पर क्या रुझान देखने मिल सकता है। शुरुआत gold और silver से करते हैं। हमने काफ़ी उठापटक का दौर देखा है gold और silver में, खास करके gold में, जहां पर हमने 50,800 तक के स्तर भी देख ली है और उसके बाद में एक रैली देखी गई 51,800 तक, जिसके बाद दोबारा प्राइजेस जो हैं फ्राइडे का क्लोज आते आते एटलीस्ट अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में उन्नीस सौ डॉलर के नीचे स्लिप होते हुए दिखी। तो काफ़ी वॉलेटिलिटी देखने मिली है। इसका कारण है जो आने वाले फेड की बैठक है 4 मई को, जिसका रिजल्ट आएगा और जहां पर उम्मीद है कि एटलीस्ट 50 बेसिस पॉइंट्स यानी आधे परसेंट की जो ब्याज दरें हैं उसमें बढ़ोतरी की जाएगी। इसके चलते हमने डॉलर इंडेक्स जो एक अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे यूरो और पाउंड और येन के अगेंस्ट ट्रेड होता है, उसमें हमने तीन फीसदी से ज़्यादा की तेज़ी देखी है या उछाल देखा है, जिस वजह से हमने gold में अच्छा खासा दबाव आते हुए देखा। और इसके साथ ही जो हमने पिछले हफ्ते डिस्कस किया था कि gold और silver में बिकवाली आ सकती है, वो दौर हमने आता हुआ देखा और 1875 डॉलर के जो लेवल थे वो एग्जैक्टली हमने टेस्ट होकर gold को संभलते हुए भी देखा है। तो आने वाले हफ्ते में जो काफ़ी वॉलेटाइल हो सकता है उसमें क्या रुझान देखने मिलेगा, इसकी चर्चा कर सकते हैं। तो एक जो एक लक्ष्य था वो हमने जैसे डिस्कस किया कि हासिल हो चुका है और वहाँ से एक बाउंस बैक भी मिला है। हालांकि 1920 डॉलर जो शुक्रवार का हाई था लगभग, वहाँ से हमने दोबारा प्राइसेस को फिसलते हुए देखा है। तो जब तक 1920 डॉलर नहीं निकल पाता तब तक मैं समझता हूँ अपसाइड जो होगा वो कैप्ड होगा और दोबारा हमें 1975 डॉलर यानी भारतीय बाज़ारों में 51,000 के नीचे के लेवल देखने मिल सकते हैं और वहाँ पर दाम संभाल सकते हैं। लेकिन अगर 1875 डॉलर दोबारा ब्रेक कर देती है प्राइसेस तो 1840 डॉलर तक भी ये जो फॉल है ये एक्सटेंड हो सकता है। अगर हम भारतीय बाज़ारों में इसकी कन्वर्जन करें तो लगभग 50,300 तक के स्तर भी देखने मिल सकते हैं अगर 51,000 का जो लेवल है वो टूट जाता है तो। वहीं पर चांदी में लगातार हमें गिरावट आते हुए देखी है। यहाँ तक कि चौंसठ हज़ार का जो लेवल था उसके नीचे भी मई वायदा जो है उसने क्लोज दिया है और अब अगर नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट की बात करें तो वो 64,300 के आसपास चल रहा है। लेकिन ओवरऑल साढ़े पैंसठ हज़ार के नीचे जब तक प्राइसेस हैं तब तक सेल ऑन रैलीज किया जा सकता है। अगला कॉन्ट्रैक्ट भी मुझे लगता है कि 63,000 के काफ़ी करीब जा, जा सकता है short to medium term basis.
तो दोनों ही gold और silver में दबाव बरकरार रहेगा। As of now short term basis चांदी में ज़्यादा गिरावट है आ, क्योंकि gold silver रेशियो जो अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में ट्रेड होता है वो हमने देखा है कि करीबन छः से सात महीने की ऊंचाई पे है, तिरासी के आसपास ट्रेड कर रहा है और ऐसा लगता है कि ये रेशियो करीबन छियासी से सत्तासी तक जा सकता है और एक्सट्रीम केस में नब्बे तक भी जा सकता है। इसका मतलब ये है कि gold में और silver में दोनों में गिरावट रहेगी, लेकिन चांदी में शॉर्ट टर्म में ज़्यादा गिरावट रहने की पॉसिबिलिटी बनी हुई है। वहीं अगर हम एनर्जी कॉम्प्लेक्स की बात करें तो हमने नेचुरल गैस में काफ़ी बड़ी गिरावट के बाद एक रैली आते हुए देखी और 560 के करीब की क्लोजिंग आते हुए देखी है 555 से 60 की जोन में। और ऐसा लगता है कि आने वाले कुछ हफ्तों के लिए ये तेज़ी का माहौल बना रहेगा। इमीडिएट तौर पर 520 का एक इमीडिएट अच्छा सपोर्ट है और सबसे नज़दीकी सपोर्ट 545 का है। जब तक ये दो लेवल होल्ड कर पा रहा है तब तक अपसाइड में 580 और उसके बाद मेरा मानना है कि 625 तक के नए हाई भी देखने मिल सकते हैं नेचुरल गैस में। तो यहाँ पर भी डिप बाइंग की सलाह होगी। वहीं कच्चे तेल में हमने 8100 तक क्लोजिंग आते हुए देखी और जो हाइस थे वो करीबन 8270 के करीब के थे। तो जो पिछले हफ्ते हमने तेज़ी की बात की थी 7400 7300 से, वो आ, पूरी तरह से एक तरह से जो लक्ष्य थे आ, वो हासिल होते हुए दिखे हैं। और ऐसा लगता है कि अब जो भी डिप आएगी, जब तक सात छः सौ के लेवल नहीं निकल पा रहा है तब तक बाय ऑन डिप किया जा सकता है। 8270 के ऊपर अगर प्राइजेस चलती हैं, जो ऐसा लगता है कि निकलेंगी, तो 8400 का एक लेवल दिखेगा और उसके बाद 8650 का लेवल देखने भी मिल सकता है। तो बाय ऑन डिप की रणनीति अपनानी चाहिए आ, कच्चे तेल में। यहाँ पर अगर मैं खबर की बात करूँ तो जर्मनी ने जो एक ऑब्जेक्शन लिया था रूस के कच्चे तेल के सप्लाई पर जो प्रतिबंध लगाया जा रहा था यूरोपीय देश देशों के द्वारा, उन्होंने जर्मनी ने ऑब्जेक्ट किया था उसके लिए, लेकिन पिछले हफ्ते वो ऑब्जेक्शन हटाया गया है। इसका मतलब ये है कि रशिया से जो कच्चा तेल जो निर्यात होता था वो अब कम होगा लगभग दो से तीन मिलियन बैरल पर डे, जिस वजह से सप्लाई कम होने की आशंका है और उस वजह से दाम जो है हमने अच्छे खासे ऊपर जाते हुए देखे हैं। तो कच्चे तेल और नेचुरल गैस दोनों में ही जो तेज़ी है उसका रुझान बरकरार रहेगा ऐसा लग रहा है। वहीं basemetals में हमने चौतरफा गिरावट आते हुए देखी है, जहां पर सबसे बड़ी गिरावट एल्यूमिनियम में और जिंक में देखने मिली। वहीं कॉपर में भी हमने सात सौ पिचासी का जो लेवल डिस्कस किया था वो हासिल हो चुका है और प्राइजेस ने उसके भी नीचे क्लोज दिया है। यहाँ तक कि जो अगला महीना है वहाँ पर भी नेगेटिव क्लोज देखने मिला है सात सौ पिचासी के नीचे। आने वाले दिनों में क्योंकि चीन में अब भी बीजिंग और शंघाई जैसे बड़े शहरों में लॉकडाउन की स्थिति है और यूएस फेड की तरफ से जो बयान आएंगे हो सकता है वो भी शॉर्ट टर्म में equity markets, करेंसी मार्केट और basemetals के लिए यानी रिस्की एसेट्स के लिए कहीं ना कहीं नेगेटिव हो सकता है। तो ये कारण जो है basemetals को और नीचे की तरफ ड्रैग कर सकते हैं और कॉपर हो सकता है हमें 765 तक जाता हुआ दिखे, जब तक 810 के नीचे है तब तक ये व्यू बना रहेगा। वहीं पर जिंक जो है वो 345 से 342 के लक्ष्य को छू सकता है और एल्यूमिनियम करीबन 245 तक गिरता हुआ या फिसलता हुआ दिख सकता है। तो तीनों ही बड़े basemetals में हमें गिरावट का रुख देखने मिलेगा, ऐसा मेरा मानना है। तो ये था एक जायज़ा कि आने वाले हफ्ते में जो काफ़ी इंपॉर्टेंट डेटा और इवेंट्स हैं उनका कमोडिटी markets पर क्या असर हो सकता है। धन्यवाद।